प्रदेश के सबसे बड़े SMS अस्पताल से अगस्त महा के पहले सपना में बच्चा चोरी होने की घटना ने हॉस्पिटल के सुरक्षा तंतर की पूल खूल कर रग दी थी बच्चे के चोरी होने के बाद SMS अस्पताल के CCTV से कोई भी खास मदद फुलिस को नहीं मिल पाई वहीं अस्पताल परिसर से होने वाली वाहन चोरी, मुबायल चोरी और एर कंडिशन से कोपर चोरी होने की घटनाओ ने प्रशाशन को परिशान कर रखा है लगातार हो रही अपराथिक वारदातों पर नज़र रखने के लिए अब SMS अस्पताल परिसर में हाई क्वालिटी के 40 नए CCTV लगाए जाएंगे जिससे अस्पताल में आने जाने वाले हर व्यक्ति पर नज़र रखे जा सके अस्पताल परशाशन ने 40 नए कैमरे लगाने के लिए टेंडर जारी कर दिये हैं और चल्द ही ये परिसर की स्टॉक इंस्टॉल कर दिये जाएंगे इन सभी का कनेक्शन अस्पताल के अभै कमार्ड से रहेगा जहां से अस्पताल परशाशन निगरानी रख सकेगा अस्पताल के प्रशाशनिक अधिकारियों ने सिजी टीवी के लिए टेंडर जारी कर दिया है लेकिन इतने बड़े अस्पताल में ना काफी साबित होंगे SMS अधिशक डॉक्टर अजल शर्मा का कहना है कि सिजी टीवी काफी हाई क्वालिटी के है ऐसे में उनका सही उप्योग होना चाहिए अभी जगह तै की जाएगी कि इनको कहां पर लगाया जाए क्योंकि अस्पताल परिसर इतना बड़ा है और उसके हिसाब से 40 CCTV कम है लेकिन सभी से राय लेकर और कमीटी बना कर तै करेंगी कि कैमरे कहां लगाने चाहिए ऐसे जगहों को प्रात्मिक्ता दे जाएगी जिसमें सभी एंट्रेंस वैग्जिट गेट और भीडभाड वाली जगह कवर हो जाए